Hello everyone, this is Anita Sharma और आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Adda247 में। बच्चों, आज हम जो करने वाले हैं, आज का हमारा जो टॉपिक है वो टॉपिक क्या रहेगा? वो टॉपिक है हमारा ऑल मैप्स। मींस आपके सेकेंड टर्म के एग्जाम में जो आपके मैप्स आने वाले हैं History और Geography से, वो सारे मैप्स आपको यहाँ पर मिलेंगे। ठीक है, तो हम क्या करेंगे, एक एक करके सारे History से, सारे उससे, Geography से, तो सारे मैप हम यहाँ डिस्कस करने वाले हैं। और मैप से क्वेश्चंस जो होंगे आपके, वो क्वेश्चंस आपके गलत नहीं होंगे। जैसे ही आपने इस मैप को समझ लिया तो उसके बेस पर क्या करेंगे, उसके बेस पर आप मैप की प्रैक्टिस करेंगे घर पर। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। Class 10th all maps history and geography. ठीक है, ये देखो बच्चे, ये हमारा राष्ट्रीय झंडा, नेशनल फ्लैग। ठीक है, महात्मा गांधी, सरदार वल्लभ भाई पटेल, जवाहरलाल नेहरू, भगत सिंह, ये all are freedom fighter. The national movement, the Indian national movement was an organised mass movement. बच्चे क्या था? Mass movement. मास मूवमेंट का मतलब होता है पूरे बड़े लेवल पर, right? Mass movement concerned with the interest of the people of India and affected by the both internal and external factors. ये ना सिर्फ इंडिया में, इंडिया के लोगों ने इसमें इंटरेस्ट दिखाया, बल्कि इससे हमारे इंडिया की, भारत की और बल्कि दूसरे देशों से भी क्या पड़ा, इस पर प्रभाव पड़ा। It led to the formation of the Indian National Congress in 1885. आपको पता है ना कि नेशनल कांग्रेस का जो एस्टैब्लिशमेंट थी, कब स्थापना हुई थी इसकी? 1885 में। किसने की थी? ए ओ ह्यूम ने। वो भी एक ब्रिटिशर थे ना, बट यहाँ पर इनको कांग्रेस की स्टैब्लिशमेंट का क्रेडिट जो है वो ए ओ ह्यूम को दिया जाता है। ठीक है, and the several revolt broke out across the country. और <coughs> आजादी की लड़ाई में पूरे इंडिया से जगह जगह से क्या होने लगे, विद्रोह होने लगे थे, रिवोल्ट्स होने लगे थे। कहां कहां से कौन कौन से विद्रोह हुए, रिवोल्ट्स हुए, लोगों ने कहां कहां से पार्टिसिपेट किया मूवमेंट के अंदर, तो हम सब वही जानेंगे इस मैप के थ्रू। ठीक है, चलिए फर्स्ट है हमारा Indian main centre of the freedom movement. ठीक है, मेन सेंटर्स की बात हो रही है कि मेन सेंटर कहां कहां पर बनाए गए थे, किसके? नेशनल मूवमेंट के। तो आप ये देख रहे हैं, ये पूरा का पूरा देखो, पूरा इंडिया कवर है इसमें। तो ये सारे का सारा क्या था, ये पूरा का पूरा बच्चे फ्रीडम मूवमेंट था, जिसमें ना सिर्फ हमारे यंग लीडर्स पार्टिसिपेट कर रहे थे, पूरे इंडिया से हर कोई इसमें पार्टिसिपेट कर रहा था, अपने अपने तरीके से इसमें पार्टिसिपेट कर रहे थे। ठीक है, चलिए अब ये आता है हमारा first map, that is main centre of the peasant movement early. जैसा कि हमने पिछली स्लाइड में देखा था, पिछली स्लाइड में देखा हमने कि पूरा यहाँ पर पूरे इंडिया में, इंडिया के हर स्टेट से क्या कर रहे थे, नेशनल मूवमेंट में पार्टिसिपेट कर रहे थे लोग, ठीक है, उनके लीडर्स भी थे, राइट। तो हम अगर यहाँ से देखें, जम्मू, ये आपका, अ, श्रीनगर है, फिर अमृतसर है, पंज-, अ, पानीपत मतलब हरियाणा हो गया, उसके बाद ये पूरा ऑल ओवर इंडिया में जगह जगह पर क्या किए जा रहे थे, नेशनल मूवमेंट से पार्टिसिपेशन मिल रही थी, ठीक है। तो लोग जित-, इतने बड़े लेवल पर जब किसी मूवमेंट पे पार्टिसिपेट करेंगे तो सोचो क्या होगा। जो चीज को टारगेट बना रहे थे, जिसका उद्देश्य था क्या, ब्रिटिशर्स को यहाँ से भगाना, ठीक है, जो इंडिया पर 200 ईयर्स तक जिन्होंने रूल किया और इतना ज्यादा उनको, अ, किया जाता था, एक बेटर पनिशमेंट दी जाती थी, पनिशमेंट बोलूं तो इतना ज्यादा उन पर अत्याचार किया जाता था इंडियन पर कि इंडिया अब जो है, इंडिया का सहने का जो एक लेवल था, ठीक है, वो क्रॉस हो चुका था। अब तो जो कहते हैं ना कि जब कोई चीज क्रॉस हो जाती है, लिमिट क्रॉस कर देती है, तो उसका परिणाम बहुत ही बुरा होता है, ठीक है। तो यहाँ पर इतने बड़े लेवल पर जब ये मूवमेंट चला था, तब ब्रिटिशर्स को लगने लगा था कि अब तो यहाँ से दाना पानी उठने वाला है, अब हमें क्या करना होगा, इंडिया से निकलना होगा और हमें वापस अपनी कंट्री में जाना होगा, ठीक है। जो हमारी ये नेक्स्ट स्लाइड है, ये है main centre of the peasant movement. बच्चे यहाँ ना सिर्फ बिजनेसमैन, ना सिर्फ पॉलिटिकल लीडर्स, ना सिर्फ हमारे, अ, जो, अ, आपके मर्चेंट्स हैं, ठीक है, बल्कि हर वो व्यक्ति, हर वो पर्सन जो कि आजादी चाहता था, और आजादी तो हर कोई चाहता था। तो यहाँ पर जो मेन यहाँ का टॉपिक है वो क्या है कि पीजेंट मूवमेंट की जो फार्मर्स को लेकर के जो मूवमेंट स्टार्ट किया गया था, ठीक है, वो कहाँ कहाँ पर स्टार्ट किया गया था। देखो एक हमारा फर्स्ट क्या है, यहाँ से दिल्ली, ये छोटी सी दिल्ली देख रहे हो, दिल्ली देन मेरठ, ठीक है, बरेली। अब ये जो आप रेड रेड डॉट में देख रहे हैं, ये सारी जगह बच्चे, ये सारे प्लेसेस क्या है, ये पीजेंट मूवमेंट के हैं। पीजेंट क्या होते हैं, फार्मर मूवमेंट्स, यानी कि फार्मर्स को भी तो फ्रीडम चाहिए थी ना। किस तरह की फ्रीडम चाहिए थी उनसे, जो उनकी लैंड को क्या कर लिया है, ऑक्यूपाइड कर लिया, किसने, जमींदारों ने, ब्रिटिशर्स ने। तो वो भी तो अपनी जमीनों के लिए लड़ाई लड़ेंगे ना, वापस लेने के लिए। तो कहां कहां पर इन पीजेंट्स ने अपने तरीके से मूवमेंट स्टार्ट किए। तो यहां पर ये देखो, बरेली से ये ग्वालियर है आपका, ठीक है, लखनऊ, लखनऊ कहां पर है, यूपी, फैजाबाद में यूपी में। कहने का मतलब आपके जो मैप से क्वेश्चन बनेंगे, आपसे पूछा जाएगा fill any two centres of the peasant movement, ठीक है, कि कोई भी आपको दो प्लेसेस जो है वो शो करने, इंडिकेट करने हैं अपने इंडियन पॉलिटिकल मैप में। तो इनमें से आपको कोई भी दो आते हैं तो आप क्या कर दोगे, वहां पर फिल कर दोगे। फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए यूपी, यूपी आप देखने में ना क्या है, ये पॉपुलेशन वाइज सबसे बड़ा है, ठीक है। तो आप यूपी से क्या करोगे, एक तो कानपुर, ये ले लीजिए, लखनऊ ले लीजिए, और लखनऊ के साथ में यहाँ पर कानपुर है, ठीक है। मैं फिर से बता देती हूँ एक बार इसको रब करने के बाद।
ये देखो ये कानपुर है, एक तो ये फिल कर देना कानपुर लखनऊ। ये भी भूल जाते हो आप तो क्या करोगे आप, दिल्ली कर लो, दिल्ली सबको पता है, ठीक है। और क्या है यूपी में ही क्या है, बरेली है, ये बरेली कर लो। यूपी में सबसे ज्यादा जो है पार्टिसिपेशन मिलती थी नेशनल मूवमेंट्स में, चाहे वो नेशनल मूवमेंट है, पीजेंट मूवमेंट है या 1857 का रिवोल्ट है, तो यूपी से सबसे ज्यादा उनमें क्या किया जाता था, लोग पार्टिसिपेट करते थे, क्योंकि बहुत बड़ा था, पॉपुलेशन वाइज भी बहुत बड़ा था, तो जहां पर पब्लिक ज्यादा होगी तो उतनी ज्यादा इन्वॉल्वेशन होगी उसकी, ठीक है। तो यहाँ पर तीन सेंटर्स, लखनऊ, कानपुर एंड बरेली। अच्छा, उसके बाद कलकत्ता ले लीजिए। कलकत्ता क्या है, वेस्ट बंगाल की कैपिटल है ना बच्चे, ठीक है, तो कलकत्ता ले लीजिए। और उसके बाद यहां पर चलो, ये है नादियाद। कहां पर है नादियाद? नादियाद है बच्चे गुजरात में। तो इनमें से कोई भी दो सेंटर्स आपको फिल करने हैं, तो आपको क्या, जहां से भी आपको इजी लगता है कि मैडम मैं यहां से फिल कर सकता हूं, तो आपको सिर्फ दो ही प्लेसेस आप ऐसे फाइंड करने हैं जहां से आपको इजीली आप उसमें फिल कर सको। तो मैंने क्या बताया, कानपुर और झांसी। झांसी पता होगा, झांसी कहां पर है, एमपी में, मध्य प्रदेश में, ठीक है। तो वहां पर आप क्या फिल कर दोगे, झांसी। तो आपको तीन पता करने हैं, दिल्ली, बरेली। अब ये बरेली, लखनऊ, कानपुर, ये तीनों ही कहां पर है, तीनों ही यूपी में है। तो वैसे आपको मिल जाएंगे कि यूपी में क्या करोगे आप, कानपुर और बरेली और लखनऊ, तीनों फिल कर दोगे, दो मार्क्स पक्के, ठीक है। तीनों फिल नहीं कर दें, जितने पूछे हैं उतने ही फिल करने हैं, राइट। चलिए आगे चलते हैं। Next one, main centre of the tribal movement. बच्चे ट्राइबल मूवमेंट क्या थी? पीजेंट मूवमेंट तो आपने सुन लिया कि फार्मर जो है प्रोटेस्ट कर रहे थे, ठीक है, नेशनल मूवमेंट में पार्टिसिपेट कर रहे थे। प्रोटेस्ट करने का रीजन क्या था? क्योंकि उनको लैंड जो एक्वायर की गई थी, ठीक है, जो सॉरी एक्वायर नहीं, जो ऑक्यूपाइड कर रखी थी, कब्जा कर रखा था ब्रिटिशर्स ने, उनसे अपनी जमीनों को छुड़वाना था। तो उस, उन्होंने क्या किया, प्रोटेस्ट करना स्टार्ट कर दिया, मूवमेंट स्टार्ट कर दिया। अब ये तो सिर्फ थी पिछले वाली जो बात थी वो किसकी थी, पीजेंट्स की, फार्मर्स की। अब आती है हमारी ट्राइबल सेंटर। जो ट्राइबल कौन थे, जो फॉरेस्ट एरिया में रहते थे, जो जंगलों में रहते थे, ठीक है। तो उन्होंने क्या किया था ब्रिटिशर्स ने, उनको डिस्प्लेस कर दिया था ना, क्योंकि उनको टिम्बर्स चाहिए थे। और टिम्बर्स कहाँ से मिलेगी, टिम्बर्स मिलेगी जंगल से। टिम्बर्स का मतलब होता है बच्चे लकड़ियां, ठीक है। और वो कहाँ से मिलेंगी उनको, कहाँ से मिलेंगी उनको, जंगलों से मिलेगी। तो उन्होंने क्या किया, उनको डिस्प्लेस करना स्टार्ट कर दिया ट्राइबल पीपल्स को, ठीक है। अब उनको तो बहुत गुस्सा आ रहा था कि उनके अपनी जमीनों से उनको बेदखल किया जा रहा है, ठीक है। जो पुरखों से, जो उनके एंसेस्टर्स वहां पर रहते थे, उन्हीं की जमीनों से, उन्हीं के घर से उनको निकाला जा रहा था। तो वहां पर भी मूवमेंट स्टार्ट हो गए। कौन कौन से मूवमेंट कहां कहां पर स्टार्ट हुए ट्राइबल पीपल्स के, वो देखिए।
तो यहाँ पर हम करेंगे देखो भील। अब ये भील कहाँ पर है? भील है बच्चे मध्य प्रदेश में, ठीक है। मैं साथ में इसके स्टेट्स भी लिख देती हूँ। एमपी में, एमपी में कौन सी ट्राइबल थी, कौन सी ट्राइब रहती थी? भील्स, ठीक है। उसके बाद कोलास। अब ये कोल्स जो है, ये कोल्स कहाँ पर है? राजस्थान में बच्चे, नहीं राजस्थान के बिल्कुल बाउंड्री पर है, है ये टच कर रहा है किस पर? गुजरात में, ठीक है। ये क्या है? कोल्स। और ये जो, जो देख रहे हो मेर्स, ये राजस्थान में है। चलिए इधर आपको एक पता चल गया कि आपको क्या करना है, भील्स, भील्स फिल करनी है मैप में, और वो कहां पर है? एमपी में। और एमपी के यहां पर बिल्कुल बाउंड्री लाइन पर, जहां से गुजरात स्टार्ट होता है, गुजरात और एमपी की जहां पर बाउंड्री लगी है बच्चे, वहीं पर छोटे सा, छोटा सा एक एरिया है, और वहां पर कौन सी वो रहती थी, ट्राइब्स रहती थी, भील्स, ठीक है। तो यहाँ पर ये ट्राइब्स थी जो एमपी में थी। अब देखिए ये मुंडा है, ठीक है, ये मुंडा प्रजाति है, मुंडा ट्राइब्स है, ठीक है। ये कहाँ पर रहती थी? असम में, असम में नहीं, ये सॉरी इसमें ये आपका हो गया ओडिशा, ठीक है, और ये हो गया आपका झारखंड, राइट, झारखंड। मुंडाज इधर भी है, देखो बच्चे ये ये भी बाउंड्री पर है, ठीक है। तो ये जो ट्राइब्स थी ना, ये सारी बच्चे यहाँ पर बाउंड्री में है, मुंडाज। तो मुंडाज कहाँ पर फिल करना है? मुंडाज आपको ट्राइब फिल करनी है। एक तो देखो बिल्कुल ये जो आपका वेस्ट बंगाल है, ये देखो बांग्लादेश है, जिसको जिसका जो मैप है वो बिल्कुल रिजेंबल करता है इंडिया से, ठीक है। देखो इसी तरह का है ना इंडिया का मैप भी। तो बांग्लादेश के ठीक यहाँ पर ये, ये जो है वेस्ट बंगाल है, और वेस्ट बंगाल की कैपिटल क्या है? कलकत्ता। और यहाँ पर कौन सी ट्राइब्स रहती थी? यहाँ पर बच्चे संथाल ट्राइब रहती थी, संथाल ट्राइब्स, ठीक है। तो संथाल ट्राइब जो है यहाँ पर रहती थी, कहाँ पर? वेस्ट बंगाल में। तो वेस्ट बंगाल में उसके बाद मुंडा, मुंडा कहाँ पर थी ये? छत्तीसगढ़। और इधर, और वो देख लीजिए मुंडा इधर भी थी और इधर भी थी। कोल्स, ये आपका कोल्स है। तो आपको जहां पर भी आपको इजी लगता है और याद रहता है, देखो ये सारे सेंटर्स जो है वो ट्राइब्स के हैं जहां पर पीजेंट सॉरी ट्राइब्स मूवमेंट जो है वो स्टार्ट हुआ था। तो जो जो आपको यहाँ पर दिखाया जा रहा है डॉटेड लाइन में, ये डॉट्स बनी हुई है, रेड कलर की डॉट्स बनी हुई है, आपको इन इन एरिया में से कोई भी दो एरिया फिल करने हैं, ठीक है। अब यहाँ पर देखो ये है खोंड्स, ये है गोंड्स, ठीक है। तो बच्चे पूछा जाता है, वैसे मैक्सिमम जो है मैप के क्वेश्चन जो मैंने पढ़े थे वो एक तो संथाल पूछी गई थी, मतलब बार बार पूछी गई थी कि संथाल ट्राइब जो है वो कहाँ पर आ, रहती थी, तो ये कहाँ पर आ जाएगा आपका वेस्ट बंगाल में। ऊपर क्या था? गोंड्स प्रजाति, गोंड्स ट्राइब्स कहाँ पर रहती थी? अब ये वाला पार्ट देख रहे हो ना, ये कौन सा पार्ट है? ये बच्चे ओडिशा का पार्ट है, ओडिशा, ठीक है। तो आपको सिर्फ दो याद रखनी है, मैं यहां पर लिख देती हूँ फिर से। संथाल्स कहां पर थी?
संथाल वेस्ट बंगाल में, ठीक है। और गोंड्स कहां पर थी? गोंड्स ट्राइब्स रहती थी कहां पर? ओडिशा में, ठीक है बच्चे, दो सेंटर। चलिए आपको ये भी अगर याद नहीं होते तो और देखिए, ये ये क्या है? ये महाराष्ट्र है पूरा, ठीक है बच्चे, ये महाराष्ट्र है। तो महाराष्ट्र में महा, एक मिनट, ये कौन सा है? कोल्स, महाराष्ट्र, ठीक है। ये महाराष्ट्र में कौन सी वो रहती थी, ट्राइब्स रहती थी? कोल्स या कोलीज, कोलीज, ये दोनों ही थी, C K O L S Kols और K O L I S Kolis. तो ये दोनों ही ट्राइब्स कहां पर रहती थी बच्चे? ये महाराष्ट्र में रहती थी, ठीक है, महाराष्ट्र में रहती थी। अब देखो आपको क्या किया मैंने, ये तीन बता दिए, थ्री ट्राइब्स बता दी हैं जो कहां कहां पर रहती थी, प्लेसेस भी बता दिया, स्टेट भी बता दिया और उसकी ट्राइब्स भी बता दी। तो क्वेश्चन यहाँ पर कई बार ऐसे आ जाता है कि एमपी में बताइए कि वेस्ट बंगाल में कौन सी ट्राइब्स रहती थी, and your answer will be that Santhal tribes, ठीक है। क्वेश्चन आएगा आपका ओडिशा में कौन सी ट्राइब रहती थी, जैसे कोई बच्चे एनटीएससी का एग्जाम देने जा रहे हैं ना तो वहां पर ट्राइब्स पूछी जा सकती हैं, ठीक है। तो ओडिशा में कौन सी ट्राइब रहती थी? गोंड्स। महाराष्ट्र में कौन सी ट्राइब रहती थी? कोल्स या कोलीज, दोनों ही ट्राइब रहती थी ये, ठीक है। तो ये आपका तीन आपको फिल करने उसमें, राइट, मैप्स में। नेक्स्ट देखो, अब है main centre of the peasant and workers movement in the twentieth century. क्या है ये? Main peasant of the peasants and workers, main centres of the peasants and worker. अब यहां पर दोनों हैं, पहले हमने क्या किया था, पीजेंट किया था, फिर हमने ट्राइब्स के मूवमेंट्स देखे थे। अब यहाँ पर क्या है, पीजेंट और वर्कर्स दोनों ने मिलकर जो है मूवमेंट में पार्टिसिपेट किया था। और ये कहां कहां से पार्टिसिपेट कर रहे थे? Movement in the twentieth century. Twentieth century का मतलब कौन सा एरा चल रहा होगा? नाइनटीन्थ वाला एरा चल रहा होगा बच्चे, ठीक है, नाइनटीन्थ वाला एरा चल रहा होगा। अब जैसे ट्वेंटी है, ट्वेंटी ट्वेंटी वन, राइट, तो ये कौन सी सेंचुरी चल रही है? ये सेंचुरी हो गई कौन सी? ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी होगी ना बच्चे। तो ये क्या कह रहा है? ट्वेंटियथ सेंचुरी, यानी कि नाइनटीन्थ वाला एरा चल रहा था, नाइनटीन वाला ईयर चल रहा था, ठीक है। चलिए देखते हैं पीजेंट एंड वर्कर्स कहां कहां से, मेरठ और बरेली। अच्छा बच्चे एक बात बताओ, ये जो 1857 का रिवोल्ट हुआ था ये कहां से स्टार्ट हुआ था? मेरठ से, ठीक है, मेरठ से स्टार्ट हुआ था ये। तो मेरठ, बरेली, उसके बाद कहां पर है ये दोनों? ये दोनों ही बच्चे यूपी में।
देन लखनऊ फिर से आ गया। देखो जो चीज कॉमन है ना, हमने उसमें क्या किया था पहली वाली स्लाइड में, देखो पहली वाली स्लाइड में क्या क्या कर रहे थे हम, पीजेंट मूवमेंट जो है वो रीड कर रहे थे, स्टडी कर रहे थे। तो पीजेंट मूवमेंट में लखनऊ भी आया था, ठीक है, लखनऊ कानपुर ये दोनों ही आए थे, तो उसमें भी कॉमन है और इसमें भी कॉमन है, राइट। और उसके बाद चंपारण मूवमेंट, चंपारण मूवमेंट कहाँ था? बिहार में, जिसमें गांधी जी ने फर्स्ट टाइम इंडिया में कोई मूवमेंट लॉन्च किया था, सत्याग्रह मूवमेंट, ठीक है। इंडिया में गांधी जी का फर्स्ट सत्याग्रह मूवमेंट कौन सा था? चंपारण सत्याग्रह मूवमेंट। चंपारण कहां पर है बच्चे? ये बिहार में। यहां से तो ये क्वेश्चन भर भर के क्वेश्चन आता है, ठीक है, हमेशा ये क्वेश्चन पूछा जा रहा है पिछले पांच साल से, तो मैं देख रही हूं कि हमेशा चंपारण बिहार का मूवमेंट जो है वो इंडिकेट करने के लिए आता है। क्लियर? तो आपको पता होना चाहिए यहां पर क्या है, ये बिहार है पूरा, बिहार की कैपिटल कौन सी है? पटना, ठीक है। तो आपको वो कैपिटल नहीं बतानी है, आपको सिर्फ बताना है चंपारण, शो करना है कि चंपारण मूवमेंट कहां पर हुआ था, और चंपारण आप कहां पर लिखोगे? बिहार में, राइट। जमशेदपुर, जमशेदपुर में वर्कर्स बहुत थे ना, जमशेदपुर में क्या थी? इंडस्ट्रियल एरिया था, ठीक है। कौन सी थी? टिस्को, हाँ जी, टिस्को कंपनी, ठीक है। अब वहां पर वर्कर्स बहुत ज्यादा थे क्योंकि इंडस्ट्रीज ज्यादा थी वहां पर, तो वर्कर्स क्या डिमांड कर रहे थे? वर्कर्स डिमांड कर रहे थे अपनी किसकी? वर्किंग आवर्स को फिक्स करने की, जो उनसे बहुत ज्यादा वर्क मतलब जो है घंटों तक काम करवाए जाते थे, वेजेस कम दिए जाते थे, तो उन्हीं के चक्कर में उन्होंने क्या कर दिया, यहाँ पर मूवमेंट स्टार्ट कर दिया था। और देखो यहाँ पर बारदोली, बारदोली कहां पर है ये? वैसे तो गुजरात में, यहाँ पर आएगा बारदोली, गुजरात में है बच्चे बारदोली। बारदोली, खेड़ा और अहमदाबाद मूवमेंट, ये क्या थे? ये तीनों ही गुजरात में थे बच्चे। गांधी जी के तीन बैक टू बैक मूवमेंट हमने पढ़े थे ना, कौन से? फर्स्ट तो था चंपारण बिहार, उसके बाद खेड़ा गुजरात और अहमदाबाद भी गुजरात में। तो अगर पूछते हैं यहाँ पर भी गांधी जी के बैक टू बैक मूवमेंट कौन कौन से थे, तो ये आप तीन बता दोगे, ठीक है। उसके बाद ये चंपारण मूवमेंट कब स्टार्ट हुआ था? 1917 में। उसके बाद ये दोनों जो थे खेड़ा और अहमदाबाद मूवमेंट, ये कब स्टार्ट हुए थे? 1918 में, राइट। कहीं कहीं बुक में एनसीईआरटी की एनसीईआरटी की जो पुरानी वाली बुक है ना बच्चे, उसमें 1916 दिया हुआ है, ठीक है, लेकिन जो न्यू वर्जन है उसमें 1917 दिया हुआ है, राइट। चलिए बॉम्बे, यहाँ पर भी क्या किया था? पीजेंट्स और वर्कर्स मूवमेंट चले थे, ठीक है। तो ये कॉमन कॉमन से है, आपको ज्यादा मतलब खिचड़ी बनाने की जरूरत नहीं है, आपको कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है। आपको क्या करना है, जो भी आपको सेंटर्स याद रहते हैं उससे रिलेटेड, किससे? पीजेंट और वर्कर से रिलेटेड, ठीक है। तो आपको कुछ भी याद आता है कि वहां पर जो है इंडस्ट्री ज्यादा थी तो वर्कर्स भी वहां मिलेंगे, पीजेंट भी थे, तो साथ साथ में लखनऊ, और देखो ये लखनऊ और कानपुर ये उसमें भी था, यहाँ पर भी कॉमन है। बॉम्बे आपको पता है, महाराष्ट्र आपको पता है कि कहाँ पर थे, ये दोनों महाराष्ट्र में है। बारदोली, खेड़ा और आपका अहमदाबाद तीनों ही कहाँ पर थे? ये तीनों ही गुजरात में थे, ठीक है। और जैसे झांसी कर सकते हो, झांसी कहाँ पर है? ये मिडल में है, यानी कि एमपी में, ठीक है।
अब करते हैं main centre of the non cooperation movement. ये बहुत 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 इंपॉर्टेंट है, this is a very important map, right. तो ये क्या है, non main centre of the non cooperation movement. Non cooperation movement 1920 से 1922 तक का टाइम पीरियड है इसका बच्चे, ठीक है। तो ये कहां कहां पर थे, ये देखो ऊपर से चलना स्टार्ट करो, लाहौर, यानी कि अभी तो पाकिस्तान, पहले तो पाकिस्तान नहीं बना था ना बच्चे, तो ये पाकिस्तान पहले इंडिया में मिला हुआ था, ठीक है। तो क्या करोगे, नेशनल हमें नॉन कॉपरेशन मूवमेंट ढूंढना है, तो ये लाहौर हो गया, ठीक है। अमृतसर, जलंधर, अमृतसर में क्या हुआ था, जलियांवाला इंसिडेंट हुआ था ना, जलियांवाला बाग इंसिडेंट, राइट। उसके बाद मेरठ, फिर से मेरठ आ गया, ठीक है। गोरखपुर जिसमें चौरी चौरा इंसिडेंट हुआ था, चौरी चौरा इंसिडेंट ये रहा, ठीक है, गोरखपुर। उसके बाद पटना में, देन इलाहाबाद। बच्चे ये सारे के सारे कहां पर है, सारे के सारे सेंटर्स ये यूपी में ज्यादा हैं, ठीक है। कितने सारे देखो मूवमेंट यहाँ पर क्या किए कि नॉन कॉपरेट मूवमेंट में जो सेंटर्स बनाए गए थे इसके, तो कहां कहां पर, ये यूपी में देखो कितने सारे सेंटर्स बनाए गए थे, यहीं पर तो पब्लिक ज्यादा रहती थी ना, और पार्टिसिपेशन भी सबसे ज्यादा यहीं पर होती थी। तो इतने सारे सेंटर सिर्फ यूपी में बनाए गए थे। और ये स्टेट कौन सा है बच्चे, ये स्टेट है यूपी, ठीक है। अब देखो इधर आ जाओ, अब कहां पर, महाराष्ट्र, ये वाला, ये वाला एरिया महाराष्ट्र का है, ठीक है, महाराष्ट्र, नागपुर, पूना, शोलापुर, ठीक है। कुछ बच्चे बोलते हैं मैडम नागपुर ना एमपी में है, नहीं बच्चे ये देखो यहाँ पर आपके सामने दिखाई दे रहा है ना, ये नागपुर कहाँ पर है, ये महाराष्ट्र की बाउंड्री के अंदर आ गया है, ठीक है। उसके बाद हैदराबाद, राइट, चेन्नई, मद्रास और कैलिकट। कैलिकट याद करो जरा, जब ब्रिटिशर यूरोपियन कंपनी जब हमारे इंडिया में आई थी तो सबसे पहले वो यहीं पर आई थी कैलिकट में, ठीक है। और कैलिकट में जो वास्को दा गामा थे जिस जिन्होंने इंडिया को डिस्कवर किया था, तो वो यहीं पर आए थे कैलिकट में। और कलकत्ता, ठीक है, इजी इजी से ढूंढो जहां जिसमें आपको गलती ना होने के चांसेस बहुत कम हो, ठीक है। तो इजी इजी से क्या करने हैं आपको, सेंटर्स ढूंढने हैं जिसमें कि आप इजीली से फिल कर सको और आपकी गलती भी ना हो, ठीक है। तो ये मेन सेंटर्स हैं जो आपको फिल करने हैं, किसमें, मैप में। कौन से सेंटर्स, नॉन कॉपरेशन मूवमेंट के सेंटर जहां जहां पर बनाए गए थे, ठीक है। चलिए next one, main centre of the non cooperation movement. अब ये क्या था, main centre of the non cooperation movement, दोबारा से ये देखो, अमृतसर, जालंधर, मेरठ, अलीगढ़, देखो मेरठ, अलीगढ़, गोरखपुर, कानपुर, इलाहाबाद, बनारस, चोरी चौरी चौरा, ठीक है। और ये क्या है, पटना, पटना तो बिहार में आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद हैदराबाद, देन नागपुर, सोलापुर, अहमदाबाद, सूरत और धारवाड़, ये सारे के सारे क्या थे बच्चे, ये नॉन कॉपरेशन मूवमेंट के सेंटर थे, राइट। इनमें से आपको क्या करना है, कोई भी दो फिल करने हैं। टाइम भी पता चल गया है कि टाइम जैसे बोर्ड में, बोर्ड एग्जाम में आएगा कि नाइनटीन ट्वेंटी, ट्वेंटी से लेकर 22 तक के मेन सेंटर्स को शो करना है। कोई भी टू मेन सेंटर्स बता दीजिए जिसमें कि आपको वहां पे फिल करने होते हैं, ठीक है। तो फिल करोगे कौन कौन से, कोई भी दो सेंटर इसमें से ले लेना, ठीक है, और उसमें फिल कर देना। Next one, main centre of civil disobedient movement, ठीक है। एक एक चैप्टर को, एक एक मैप को बहुत अच्छे से डिस्क्राइब किया गया है यहाँ पर। एक एक जितने हो सकते थे ना बच्चे मैप इस चैप्टर में से आ सकते थे, आपके एक ही चैप्टर है नेशनल, नेशनलिज्म इन इंडिया, तो वहां से ये जितने भी सारे मैप लेकर आए ना बच्चे आपके लिए, तो इनमें से ही क्वेश्चन आपका आएगा मैप के अंदर फिल करने के लिए, इससे बाहर तो कोई आया नहीं। जितने क्वेश्चन मैप के बन सकते थे कि क्या एग्जामिनर पूछ सकते हैं, तो उन्हीं के बेस पर सारे मैप्स यहाँ पर लेकर आए हैं, ठीक है। तो सिविल डिसोबीडिएंट मूवमेंट क्या था? सिविल डिसोबीडिएंट मूवमेंट वो जो याद करो जरा, वो सॉल्ट, जो सॉल्ट मार्च बताया था मैंने, दांडी मार्च बताया था, ठीक है। सॉल्ट टैक्स का जो, जो भी मैंने एक स्टोरी बताई थी आपको कि नमक बनाने का कानून जो है किस तरह से गांधी जी ने क्या किया था, ब्रेक किया था, राइट। तो ये सिविल डिसोबीडिएंट मूवमेंट का मतलब है कि हम अब क्या नहीं करेंगे, ब्रिटिशर्स को अब किसी भी काम में सपोर्ट नहीं करेंगे, उनको डिसओबे करेंगे, ठीक है। तो कौन कौन से थे ये main centre of the civil disobedient movement? देखो अमृतसर, जालंधर, मेरठ, फिर से आ गया कानपुर, इलाहाबाद, लखनऊ, राइट। ये आ, आपका आ गया भोपाल। भोपाल क्या है? एमपी की कैपिटल, मध्य प्रदेश की कैपिटल, राइट। नागपुर, अमरावती, वर्धा। अमरावती कहां पर है? अमरावती महाराष्ट्र में है। नासिक, पूना, ठीक है, अहमदाबाद, साबरमती आश्रम, बड़ौदा, दांडी, बारदोली, ये सारे के सारे कहां पर है? गुजरात में बच्चे, ठीक है। और आ, रायपुर, रायपुर किसकी कैपिटल है? छत्तीसगढ़ की, तो ये छत्तीसगढ़ है बच्चे, ठीक है, छत्तीसगढ़। रांची, रांची झारखंड, रांची किसकी कैपिटल है? झारखंड की, राइट। पटना बिहार, कलकत्ता वेस्ट बंगाल। तो ये क्या है? सिविल डिस, सिविल डिसोबीडिएंट मूवमेंट के सेंटर्स हैं, ठीक है। Any two centres that you need to fill in your map in your exam, right. चलिए, हैदराबाद, कानपुर, सॉरी कोल्हापुर, कोल्हापुर कहां पर है? कोल्हापुर से आई हूं, किसमें, कहां पर? महाराष्ट्र से, ठीक है। धारवाड़, फिर से आ गया मद्रास। मतलब कुछ कुछ प्लेसेस तो ऐसे हैं जहां पर हर तरह के मूवमेंट वहां पर सेंटर्स बनाए गए थे, मूवमेंट के सेंटर्स बनाए गए थे, ठीक है। अब ये सिविल डिसोबीडिएंट मूवमेंट भी आपने देख लिया, तो बहुत सारे ऐसे कॉमन आपको मिल रहे होंगे, सेंटर्स मिल रहे होंगे जो हमने पिछली स्लाइड्स में भी देखे थे, ठीक है। एक बार इसको देख लेना बच्चे।
ये हो गया आपका। नेक्स्ट करते हैं, ये बच्चा आपका ज्योग्राफी से, ठीक है, पाइपलाइन का, ठीक है। तो पाइपलाइंस के लिए क्या है, ये ऑयल फील्ड्स है, ऑयल रिफाइनरीज है, ऑयल पाइपलाइंस है, ठीक है। ये क्या है, एग्जिस्टिंग है और ये प्रोजेक्ट है, और गैस पाइपलाइन है ये। तो बच्चे ये जो मैप है ना बच्चे आपका, आपको वो मिल जाएंगे, जो आपके नेशनल हाईवेज जो थे या नेशनल आपके एयरपोर्ट जो थे, इंटरनेशनल एयरपोर्ट, तो वो सारे आपके एनसीईआरटी मैप में दिए गए हैं। लेकिन ये जो पाइपलाइन वाला मैप है ना, ये बच्चा थोड़ा सा डिफरेंट है, ठीक है। अब ये देखो, यहाँ पर ये ऑयल फील्ड आपको स्क्वायर में दिख रहा होगा, ठीक है। ऑयल फील्ड कहाँ कहाँ पर है, जहां पर आपकी डार्क कलर की जो डॉट दिखाई दे रही है ना, यहाँ यहाँ पर। तो पहले मैं बता देती हूँ कहाँ कहाँ पर है ये। ये ये देखो, ये वाला पार्ट जो है ना बच्चे, ये ऑयल बियरिंग रास्ता, ये ऐसे नहीं पूछेंगे, सिर्फ आपसे पूछेंगे कि ऑयल फील्ड्स इंडिया में कहाँ कहाँ पर पाए जाते हैं, ठीक है। तो हमने क्या कर दिया, हमने कर दिया इधर गुजरात, ठीक है। सिर्फ आपसे क्या पूछेंगे, आपसे सिर्फ प्लेस पूछेंगे, और वो प्लेस ऐसे एरो करके बच्चे, जैसे ऐसे यहां पर लिख दिया कि ए में फिल करो कि आपको बताना है यहां पर कौन सी रिफाइनरी है, ऑयल रिफाइनरी है, तो आपको उसका नाम लिखना पड़ेगा, ठीक है। और अगर साथ साथ में स्टेट भी कर दो तो बहुत ही अच्छी बात है, एग्जामिनर को कि लगेगा कि बच्चे ने फिल किया है और इसको नॉलेज है, राइट। तो ये देखो ऑयल फील्ड्स, ऑयल फील्ड्स कहाँ कहाँ पर है। सिर्फ हमने इसमें क्या करेंगे, सिर्फ हमें इसमें दो चीजें पढ़नी है, क्या, ऑयल फील्ड्स और ऑयल रिफाइनरीज, ठीक है। इससे ज्यादा और कुछ नहीं पूछेंगे। तो ऑयल फील्ड्स कहाँ कहाँ पर है, ऑयल फील्ड्स आपके गुजरात, ये देखो तीन ऑयल, तीन ऑयल फील्ड्स दिए हुए हैं यहाँ पर गुजरात के अंदर ही, पर्टिकुलर गुजरात के अंदर। एक तो आपका क्या है, ये देखिए कलोल, ये वाला कलोल अहमदाबाद, ठीक है। अंकलेश्वर ये भी कहां पर है, गुजरात में। और गैम्बे ये भी कहां पर है, गुजरात में। तो अंकलेश्वर, गैम्बे और आपका कलोल, ये तीनों ही कौन से हैं, ये ऑयल फील्ड्स है बच्चा। फिर से मैं बता देती हूँ, चलो यहाँ पर लिखकर बता देती हूँ आपको क्या है ये कलोल। कलोल, कलोल कहां पर है, गुजरात में, ठीक है। उसके बाद क्या है, अंकलेश्वर, अंकलेश्वर भी कहां पर है, मैं तीनों का ही बना देती हूँ कि ये तीनों कहां पर है, गुजरात में है, ठीक है। तो गुजरात में कौन कौन से हैं, आ, आपका कलोल हो गया, अंकलेश्वर हो गया, अंकलेश्वर ये भी गुजरात में है, देन गैम्बे। ये तीनों ही सेंटर कौन से बच्चे, ये तीनों ही सेंटर ऑयल तीनों ही सेंटर क्या है? तीनों ही सेंटर ऑयल फील्ड्स है, राइट? ऑयल फील्ड्स जहां पर तेल पाया जाता है, ऑयल फील्ड्स। तो, तो आपको तीन याद करने हैं, तीनों ही गुजरात से हैं। कौन कौन से? कलोल गुजरात, अंकलेश्वर गुजरात और गैम्बे गुजरात। क्या चीज है यहाँ पर? ये है बच्चे ऑयल फील्ड्स, राइट। इन तीनों को याद कर लेना। अगर ये तीनों में से कोई भी भूल जाते हो, ठीक है, तो हम क्या करेंगे, हम आते हैं इधर अरुणाचल प्रदेश की तरफ। तो अरुणाचल प्रदेश में थोड़ा सा कंफ्यूजन होने के चांसेस हैं आपके। क्यों? देखो ये जो पूरा का पूरा आपका ये पार्ट देख रहे हो, ये कौन सा है? अरुणाचल प्रदेश। याद करो मैंने फर्स्ट उसमें क्लास में बताया था कि आपको सेवन सिस्टर्स की ट्रिक बताई थी मैंने एक, ठीक है। तो उस ट्रिक को याद कर लेना कि अरुणाचल प्रदेश क्या क्या गया था, अरुण ईटा लेने गया था। It means कि अरुणाचल प्रदेश की कैपिटल क्या है? ईटानगर, ठीक है। अगर किसी बच्चे को ट्रिक्स लर्न करनी हो तो वो वाली आप वीडियो देख लीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है, ये वाली ऑयल फील्ड्स है, ठीक है। माकुम, मुरान और दिग्बई, ये पूछा जाता है बच्चे, ये दिग्बई पूछा जाता है। तो दिग्बई कहां पर है? ये दिग्बई आपका अरुणाचल प्रदेश, दिग्बई पूछा जाता है। देखो जो जो चीजें आ रही हैं ना आपकी जो पीवाईक्यू में प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स में जो मैप के क्वेश्चन आ रहे थे, तो यहाँ पर क्या था? दिग्बई। तो दिग्बई कहां पर है? अरुणाचल प्रदेश में, राइट। दिग्बई, ओके। और क्या होगा? बहुत है। और हाँ, एक ये पूछा जाता है बॉम्बे हाई, ठीक है। बॉम्बे हाई कहां पर है? महाराष्ट्र में, ठीक है। तो आपको ये ये सेंटर्स आपको ऑयल फील्ड्स के याद रखने हैं। अब आते हैं ऑयल रिफाइनरीज के क्वेश्चन, वैसे बहुत ही देखा नहीं है पर फिर भी एग्जामिनर का पता नहीं कब क्या पूछ ले, तो आपको क्या करना है, ये वाला पार्ट देख रहे हैं ना, बिल्कुल बॉर्डर वाला, ये क्या है? विशाखापट्टनम, ठीक है, विशाखापट्टनम है ये। विशाखापट्टनम कहाँ है, कहाँ पर है? ओडिशा, ठीक है, ओडिशा की बाउंड्री पर है बच्चे ये, इधर चेन्नई, बस इतने बहुत है। कोची, कोची कहाँ पर है? केरला में, ठीक है। तो आपको एक बार ये मैप देख लेना बच्चे, रिवाइंड करके वीडियोस को। चलिए अब करते हैं हम क्या, ज्योग्राफी का नेक्स्ट, आयरन और आयरन और बेल्ट, आयरन और माइंस और एक्सपोर्ट यूनिट। तो हम करेंगे ये दो बच्चे, कौन कौन सा, एक आयरन और बेल्ट कहाँ कहाँ पर पाई जाती है, दूसरा आयरन और माइंस कहाँ कहाँ पर पाई जाती है इंडिया में। This is also a very important map, right. चलिए पता करते हैं कौन कौन से ये वाले एरियाज आप देख रहे हैं ना, ये बबल्स की शेप में देख रहे हैं, तो यहाँ यहाँ पर क्या चीज है, यहाँ यहाँ पर आयरन और माइंस है, राइट। तो आयरन और माइंस, ये वाला एरिया देखो, ये वाला एरिया कहाँ कहाँ पर, ये तीन एरियाज को कवर कर रहा है, तीन स्टेट को कवर कर रहा है। कौन कौन से, एक तो ये है आपका आ, सिंघमबम, वो वाला सिंघम नहीं, अजय देवगन वाला सिंघम नहीं, सिंघमबम है ये, ठीक है। तो सिंघमबम कहाँ पर है ये? ये है बच्चे आपका झारखंड, विजिबल हो रहा है, झारखंड, ठीक है। शॉर्ट में लिख देती हूँ, देख लेना, ये झारखंड है। उसके बाद ये कौन सा है आपका? ओडिशा, गोवा, ये है आ, केंदुझर, ओडिशा, राइट। और आपका ये हो गया कौन सा? ये भी आपका ओडिशा है। तो ये ये वाला और ये वाला दोनों ही आपके ओडिशा में है, ठीक है। ये वाला मयूरभंज, ये बच्चे पूछा जाता है मयूरभंज, मयूरभंज कहाँ पर है? ओडिशा में। तो ये तीन सेंटर देख रहे हैं ना आप, तीन, एक झारखंड में, बाकी तीन किस, किसमें है ये? ओडिशा में। तो एक बार इसको देख लेना कौन कौन से, एक तो है आ, सुंदरबन, सुंदर आ, ग्रह, सुंदर ग्रह करके कुछ है, ठीक है। एक है गोवा और एक है केदार, आ, केंद्र, क्या है मैं खुद ही भूल गई हूँ, ये रहा सुंदर ग्रह, राइट, ओडिशा के अंदर आ गया है टच में। उसके बाद गोवा है, ये भी ओडिशा में है। और आपका है केंदुरझर, ये भी आपका कहां पर? ओडिशा में है। मयूरभंज, ये मयूरभंज पूछा जा चुका है बहुत बार, मयूरभंज कहां पर है? ओडिशा में। और सिंगमबम भी कहां पर है? सिंगमबम छत्तीसगढ़ में, सॉरी झारखंड में है, ठीक है। उसके बाद देखिए, उसके बाद आपका ऑयल माइंस, मैंने आपको क्या क्या बताया, ये जो डॉट्स वाले हैं मैंने आपको बच्चे ये बताया आपको कौन सा, आयरन और माइंस की, आयरन और यानी कि लोहे की खानें कहां कहां पर पाई जाती हैं, ठीक है। उसके बाद इधर देखिए, ये है कौन सा एरिया? कर्नाटका, ये बरेली यहां पर क्यों नहीं है, ठीक है, कर्नाटका। रत्नागिरी, रत्नागिरी कहां पर है? रत्नागिरी के सोचो अब वो आ, आता है ना कौन सा, तारक मेहता का उल्टा चश्मा, तो वो जो भिड़े मास्टर है वो कहाँ का है? रत्नागिरी का है ना, महाराष्ट्र का है, ठीक है। तो रत्नागिरी भिड़े से याद रख लेना, यहाँ पर क्या है? महाराष्ट्र, ठीक है। गोवा, उसके बाद है चिकमंगलूर, चिकमंगलूर कहाँ पर है? कर्नाटका, राइट। कुदेरमुख बहुत बार पूछा जा चुका है, कुदेरमुख, कुदेरमुख क्या है? एक्सपोर्ट यूनिट है, किसकी? ऑयल्स की, ऑयल फीड का एक्सपोर्टर्स है, ठीक है। तो कुदेरमुख ये क्या है, कहां पर है? कर्नाटका में बच्चे, मैं बात, ये बहुत बार क्वेश्चन आ चुका है, कुदेरमुख पूछा जा चुका है, तो ये कहां पर है? कर्नाटका में, राइट। और और क्या है, गुंटूर पूछते हैं, गुंटूर, गुंटूर कहां पर है? ये आपका हो गया कर्नाटका, ये केरला, ये आपका हो गया तमिलनाडु, और ये क्या हो गया आपका तेलंगाना, हैदराबाद, ठीक है। तेलंगाना और आंध्र प्रदेश दोनों की कॉमन कैपिटल है ना हैदराबाद, ठीक है। तो ये कहां पर आ जाएगा आपका? आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, राइट। और चंद्रपुर, चंद्रपुर भी पूछा जाता है, चंद्रपुर कहाँ पर है? ये भी बच्चे महाराष्ट्र में, क्योंकि इसी के एरिया टच कर रहा है, ठीक है। ये, ये वाला एरिया, और ये एरिया किसका है? ये एरिया है महाराष्ट्र का, ठीक है। तो चंद्रपुर भी महाराष्ट्र में और रत्नागिरी दोनों ही महाराष्ट्र महाराष्ट्र में है, ठीक है। और कहाँ पर आ जाएगा? और एक ये, ये नहीं पूछा जाता, दुर्ग पूछते बच्चे, दुर्ग, दुर्ग आयरन और माइंस कहाँ पर है? ये वाला पार्ट किसका है? ये पार्ट है बच्चे छत्तीसगढ़ का, राइट। सलेम, ये बहुत बार पूछा जाता है सलेम, तो सलेम कहां पर है? तमिलनाडु में, ठीक है। जितने मैप बन सकते थे, जितने मैप बन सकते थे हिस्ट्री और Geography के, वो सारे मैप आपके यहाँ पर है, ठीक है। हाँ जी। Now cotton, silk, woollen, jute और आपका सिटी एंड टाउन, ठीक है। तो या मैंने एक जो वीडियो है वो इस पर बना चुकी हूँ पहले भी, लेकिन अब मैंने क्या किया, सबको एक साथ लेकर के और ये आपकी वन शॉट बनाई है, मतलब पूरा का पूरा एक निचोड़ जो है मैप्स का वो इस आपको वीडियो में देखने को मिलेगा। हाँ जी, ठीक है। तो क्या है कॉटन टेक्सटाइल। अब देखो कॉटन टेक्सटाइल कहाँ कहाँ पर है, अब देखोगे, देखो ये क्या है, जोधपुर, जोधपुर कहाँ पर है? राजस्थान। उसके बाद अहमदाबाद, नाउ ये क्या है, भावनगर, राइट, इंदौर, ग्वालियर, कानपुर, गोरखपुर, उसके बाद वाराणसी। ये सारे के सारे बच्चे कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज हैं इसमें, राइट। सिल्क, अब ये सिल्क देखिए, सिल्क आपका मैंने तो थोड़े ही मार्क किए हैं, वीडियोस को रिवाइंड करके देख लेना बच्चे, ये सारे आपको सेंटर्स आपके जितने भी टेक्सटाइल्स इंडस्ट्रीज जो है ना, वो सारी की सारी आपको यहाँ पर मिल जाएगी, ठीक है। फिर वुलन है, जूट है, और ये क्या है आपका सिटी एंड टाउन। तो आपको क्या करना है, फोकस करना है कॉटन पर, सिल्क पर, वुलन पर और जूट पर, ठीक है। इसको आप क्विट कर देना तो ये नहीं पूछा जाता है, राइट। तो सिल्क का हम देखते हैं, सिल्क का क्या आ जाएगा, सिल्क का है बेलगा, बेलागम, ठीक है, आ, बेलगुआम, बेलगुआम है। फिर आपका है आ, बलेरी है, बरेली नहीं है, बलेरी है, ठीक है, बिलारे। और उसके बाद है बेंगलुरु, बेंगलुरु पता है आपको कर्नाटका की कैपिटल है। मैसूर, मैसूर भी कर्नाटका में है, राइट। और वाराणसी हो गया, देन ग्वालियर, ग्वालियर में देखो आपके कॉटन टेक्सटाइल भी और सिल्क टेक्सटाइल दोनों में, दोनों में ही है। तो कुछ कुछ सेंटर ऐसे मिलेंगे जहां पर कॉटन और सिल्क दोनों ही टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज है वहां पर, ठीक है। अब वुलन का आते हैं, वुलन का देखो कोटा, कोटा कहां पर है? राजस्थान में, राइट। उसके बाद कर्नाटका में भी है, देन कर्नाटका, अगेन कर्नाटका, तो दो तीन जगह ये सारा का पूरा का पूरा तमिलनाडु में भी है, ठीक है। तंजावुर हो गया, आ, ये क्या हो गया, हाँ ये पूछा जाता है बच्चे, एक बार रुको।
ये ये बहुत बार पूछा जाता है आपके एग्जाम में, पीवाईक्यू में, आप देखना जरा प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर में भर भर के ये पूछा गया है। कौन सा? ये जो आपका है कोयम्बटूर। कोयम्बटूर कहां पर है बच्चे? ये तमिलनाडु में है। कर्नाटका की गलती मत कर देना, कोयम्बटूर कहां पर है? तमिलनाडु में। और कहां पर है ये? तमिलनाडु के भी यहां इस प्लेस पर, राइट। और कोलकाता फिल कर लोगे। और हाँ, मुर्शिदाबाद, मुर्शिदाबाद में क्या है? मुर्शिदाबाद में जूट टेक्सटाइल है, जूट टेक्सटाइल और वुलन टेक्सटाइल दोनों ही है बच्चे मुर्शिदाबाद में, ठीक है। मुर्शिदाबाद कहां पर है ये? मुर्शिदाबाद आपका कोलकाता में, कोलकाता क्या? वेस्ट बंगाल की कैपिटल, राइट। चलिए, जिसको भी प्रॉब्लम होगी कमेंट सेक्शन में लिखकर बता देना कि मैडम हमें यहाँ पर ये वाला मैप समझ में नहीं आएगा। वैसे तो सारे मैप जितने बन सकते थे वो सारे इस वीडियो में लेकर आई हूँ, ठीक है। और उम्मीद करती हूँ कि सारे मैप्स आपको यहीं पर मिल जाएंगे, कहीं और जाने की जरूरत नहीं, ना आपको बुक ढूंढने की जरूरत पड़ेगी और ना ही आपको कहीं और से कलेक्ट करने की जरूरत पड़ेगी। तो आपको क्या करना है, वीडियोस को पॉज कर करके देखना है, मैप की प्रैक्टिस करनी है, जितना प्रैक्टिस करोगे उतनी परफेक्शन आएगी। क्लियर? आई होप सो कि आपको सारे जो मैप्स हैं वो क्लियर हो गए होंगे। फिर भी कहीं कहीं कंफ्यूजन रह गई हो या कहीं समझ में ना आया हो तो वीडियोस को पॉज करके एक बार देख लीजिएगा। और फिर से कहूंगी, मैप की प्रैक्टिस जरूर कीजिएगा, ठीक है। Bye bye.